प्रश्न चार, पाँच बटा अठारह को माइनस सात बटा बहत्तर के व्युत्क्रम से गुना कीजिए। प्रश्न चार, पाँच बटा अठारह पाँच बटा अठारह को माइनस सात बटा बहत्तर के व्युत्क्रम से गुना कीजिए। तो गुना का चिन्ह देंगे और माइनस सात बटा बहत्तर का व्युत्क्रम हो जाएगा बहत्तर बटा माइनस सात। ठीक है, तो पाँच बटा अठारह को माइनस सात बटा बहत्तर के व्युत्क्रम से गुना करना है, तो पाँच बटा अठारह गुना बहत्तर बटा माइनस सात लिख लेंगे, क्योंकि माइनस सात बटा बहत्तर का व्युत्क्रम हो जाएगा बहत्तर बटा माइनस सात, इस तरह से। तो व्युत्क्रम मतलब होता है कि जो अंश है वो हर बन जाएगा और जो हर है वो अंश। तो माइनस सात बटा बहत्तर का व्युत्क्रम हो जाएगा बहत्तर बटा माइनस सात। तो पाँच बटा अठारह को इससे गुना करना है। अब अठारह चौक बहत्तर, चार बार में कट रहा है तो हम चार से काट लेंगे। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, देखिए पाँच चौक बीस और यहाँ पे है माइनस सात, तो माइनस अंश के साथ हो जाएगा, यानी माइनस बीस बटा सात इसका उत्तर होगा। तो यहाँ पे जो माइनस है हर के साथ वो अंश के साथ लगा दिया जाता है। ठीक है, तो माइनस बीस बटा सात इसका उत्तर होगा। प्रश्न पाँच, माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा दो जोड़ एक बटा चार बराबर माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा दो जोड़ माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा चार के रूप में कौन सा गुणधर्म है, बताइए। तो प्रश्न पाँच, तो प्रश्न पाँच में है माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा दो जोड़ एक बटा चार बराबर माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा दो जोड़ माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा चार।
तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सा गुणधर्म है उसको बताना है। तो माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा दो जोड़ एक बटा चार, यहाँ पे एक बटा दो जोड़ एक बटा चार क्या है, कोष् कोष्टक में है, यानी छोटा कोष्टक में, ठीक है, और एक माइनस एक बटा तीन गुना हो रहा है तो कोष्टक में है और एक माइनस एक बटा तीन गुना हो रहा है। इसका मतलब हुआ कि माइनस एक बटा तीन एक बटा दो के साथ भी गुना हो रहा है और एक बटा चार के साथ भी गुना हो रहा है, यानी माइनस एक बटा तीन एक बटा दो के साथ भी गुना हो रहा है और माइनस एक बटा तीन एक बटा चार के साथ भी गुना हो रहा है। तो उसी को यहाँ पे वितरण करके लिख दिया है, माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा दो, फिर जोड़ है तो देखिए यहाँ पे जोड़ का चिन्ह दिया है, फिर माइनस एक बटा तीन गुना एक बटा चार, इस तरह से लिख दिया है, यानी वितरण करके, ठीक है। तो इस इसको हम लिखेंगे वितरण नियम। तो कौन सा गुणधर्म है, तो इसका उत्तर होगा वितरण नियम। वितरण नियम, वितरण नियम या बोलेंगे वितरकता। वितरण नियम को वितरकता भी बोलते हैं, ठीक है, यानी वितरण कर दिया है। देखिए माइनस एक बटा तीन यहाँ पे कॉमन लिया हुआ है और ये दोनों कोष्टक में है, तो यहाँ पे वितरण कर दिया है, माइनस एक बटा तीन एक बटा दो के साथ भी गुना हो रहा है और माइनस एक बटा तीन एक बटा चार के साथ भी, तो दोनों का उत्तर एक ही आएगा। इसका मतलब हुआ कि अगर हम एक बटा दो जोड़ एक बटा चार को पहले जोड़ लें, क्योंकि कोष्टक में है, ठीक है, ये भिन्न का जोड़ के जैसा इसको जोड़ लें और फिर माइनस एक बटा तीन से गुना करें तो जो उत्तर आएगा वो इसके बराबर ही होगा। यानी ये दोनों को गुना करें, फिर ये दोनों को गुना करें, फिर दोनों को जोड़ दें तो उत्तर क्या होगा, बराबर ही होगा इसका और बराबर है। देखिए यहाँ पे, तो ये कौन सा नियम है, वितरण नियम, यानी वितरकता। प्रश्न छः, क्या माइनस एक पूर्णांक एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है, कारण सहित उत्तर दीजिए। तो प्रश्न छः, तो गुणात्मक प्रतिलोम को चेक करने के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि गुना करके देख लें। तो माइनस एक पूर्णांक एक बटा आठ को गुना कर देंगे आठ बटा नौ से, तो देखिए अगर एक आ जाएगा, अगर एक आ गया तो माइनस एक पूर्णांक एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ होगा, अगर नहीं आया तो नहीं होगा। तो पहले पूर्णांक तोड़ लेंगे तो आठ गुना एक आठ, आठ एक नौ, यानी माइनस नौ बटा आठ हो जाएगा, माइनस नौ बटा आठ, ठीक है, गुना आठ बटा नौ। तो देखिए माइनस एक पूर्णांक एक बटा आठ क्या हो गया, माइनस नौ बटा आठ, इसको पूर्णांक तोड़ने पे आठ गुना एक आठ और एक जोड़ेंगे तो नौ, यहाँ माइनस है तो माइनस देंगे, माइनस नौ बटा आठ हो गया, और ये है आठ बटा नौ। तो देखिए आठ से आठ कट गया, नौ से नौ कट गया, लेकिन यहाँ पे क्या है माइनस है तो सब कट गया तो एक बचेगा, और माइनस है तो माइनस एक। अगर ये माइनस नहीं रहता, अगर एक आ जाता तब तो माइनस एक पूर्णांक एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ होता, क्योंकि गुणात्मक प्रतिलोम से गुना करने पे एक आना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है माइनस एक, तो इसका मतलब हुआ, तो इसका उत्तर लिख देंगे नहीं, क्या लिखेंगे नहीं, क्योंकि क्योंकि गुणनफल एक नहीं है, गुणनफल एक नहीं है। तो गुणनफल एक नहीं है इसीलिए माइनस एक पूर्णांक एक बटा आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ नहीं है, ठीक है, इसका उत्तर हो जाएगा। अगर गुणनफल एक रहता तो इसका उत्तर हाँ देते। प्रश्न सात, क्या तीन पूर्णांक एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है, क्यों अथवा क्यों नहीं? तो प्रश्न सात, तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है, तो गुना करके देखेंगे तभी पता चलेगा। गुणात्मक प्रतिलोम मतलब गुना करके देखना है कि अगर एक आ गया तो तब तो है, अगर नहीं आया एक तो नहीं है। तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन को गुना करेंगे शून्य दशमलव तीन से, तो पूर्णांक तोड़ेंगे तो तीन तिहाई नौ, नौ एक दस, दस बटा तीन आ जाएगा, गुना शून्य दशमलव तीन को हम लिख सकते हैं तीन बटा दस। क्यों लिखेंगे? क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है, तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में एक पे एक शून्य देना होगा, यानी जितना दशमलव के बाद अंक होगा उतना ही शून्य एक पे देना होगा बटा में। तो शून्य दशमलव तीन को हम लिख सकते हैं तीन बटा दस। अब देखिए दस से दस कट गया, तीन से तीन कट गया, कितना आ गया? एक आया। तो इसका मतलब हुआ कि तीन पूर्णांक एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है। इसका आंसर हाँ देंगे। इसका आंसर क्या होगा, यानी इसका उत्तर क्या होगा? हाँ क्योंकि, हाँ क्योंकि गुणनफल एक है। हाँ क्योंकि गुणनफल एक है, यानी दोनों का गुणनफल एक आया है, इसीलिए तीन पूर्णांक एक बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है, या शून्य दशमलव तीन का गुणात्मक प्रतिलोम तीन पूर्णांक एक बटा तीन है। तो इस तरह प्रश्न सात भी हल कर लेंगे।